इस वीडियो में हम तस्वीरों की मदद से तीन लेटर्स वाले अल्फाज को पढ़ना और लिखना सीखेंगे। शुरू करते हैं, आप भी मेरी मदद कीजिए। इस तस्वीर में क्या बना है? ये है एक bat. bat यानी बल्ला। ये क्या है? bat यानी बल्ला। चलिए अब साउंड्स की मदद से bat के लफ्ज को पढ़ना सीखते हैं। ये सबसे पहला लेटर क्या है? ये है लेटर बी। लेटर बी की क्या साउंड है? ब। ब। और ये क्या है? ये है लेटर ए। लेटर ए की शॉर्ट वाउल साउंड क्या है? ए। ए। और ये क्या है? ये है लेटर टी। लेटर टी की क्या साउंड है? ट। जब लेटर टी किसी लफ्ज के आखिर में आता है तो साउंड होती है ट। ट। ए ट क्या बनेगा? एट। एट। और ब एट बन गया bat यानी बल्ला। और ये है bat की तस्वीर। चलिए अब bat के लफ्ज को लिखना सीखते हैं। bat लिखने के लिए सबसे पहले कौन सा लेटर आएगा? ब की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर बी से। स्मॉल बी लिखने के लिए सबसे ऊपर वाली लाइन से शुरू करेंगे और फिर एक लकीर तीसरी लाइन तक। अब बगैर पेंसिल को उठाए इसी लाइन पर वापस आना है दूसरी लाइन तक और अब दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान एक आधा दायरा और यहाँ लाके मिला दिया। ये है स्मॉल बी। bat लिखने के लिए बी के बाद कौन सा लेटर आएगा? ए की साउंड किस लेटर से निकलती है? लेटर ए से। स्मॉल ए लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान एक गोल दायरा सा, फिर ऊपर और वापस नीचे यहाँ लाके रोक दिया। ये है स्मॉल ए। bat लिखने के लिए ए के बाद कौन सा लेटर आएगा? ट की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर टी से। स्मॉल टी लिखने के लिए सबसे ऊपर वाली लाइन से शुरू करते हुए एक लकीर तीसरी लाइन तक और फिर गोलाई यहाँ लाके रोक दिया। अब दूसरी लाइन पर जाना है और बाएं से दाएं जानिब एक छोटी सी लकीर, ये है स्मॉल टी। अब इस लफ्ज को पढ़ते हैं। ब एट क्या बना? bat यानी बल्ला। और ये है bat की तस्वीर। एक मर्तबा फिर लिखते हैं।
bat लिखने के लिए सबसे पहले कौन सा लेटर आएगा? लेटर बी। स्मॉल बी लिखने के लिए सबसे ऊपर वाली लाइन से तीसरी लाइन तक लकीर। अब इसी लाइन पर वापस ऊपर आना है दूसरी लाइन तक और फिर आधा दायरा दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान। स्मॉल बी। बी के बाद क्या आएगा? लेटर ए। स्मॉल ए लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान गोल दायरा सा, फिर ऊपर और वापस नीचे यहाँ लाके रोक दिया। ये है स्मॉल ए। ए के बाद आएगा लेटर टी। स्मॉल टी लिखने के लिए पहली लाइन से तीसरी लाइन तक लकीर और फिर गुलाई यहाँ लाके रोक दिया। अब दूसरी लाइन पर बाएं से दाएं जाने में एक लकीर, मुकम्मल हो गया स्मॉल टी। अब इस लफ्ज को पढ़ते हैं ब एट bat यानी बल्ला, और ये है bat की तस्वीर। चलिए अब ये बताइए इस तस्वीर में क्या बना है? ये है sun. sun यानी सूरज। क्या है ये? sun यानी सूरज। चलिए अब साउंड्स की मदद से sun के लफ्ज को पढ़ना सीखते हैं। सबसे पहला लेटर क्या है? ये है लेटर एस। लेटर एस की क्या साउंड है? स। स। स की शुरू की आवाज स। और इसके बाद क्या है? ये है लेटर यू। लेटर यू की शॉर्ट वावल साउंड क्या है? अ। अ। और ये क्या है? ये है लेटर एन। लेटर एन की क्या साउंड है? न। न। अ न बन जाएगा अन और स अन बन गया sun. sun क्या लफ्ज है ये? sun यानी सूरज, और ये है sun की तस्वीर। चलिए अब sun के लफ्ज को लिखना सीखते हैं। sun लिखने के लिए सबसे पहले कौन सा लेटर आएगा? स की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर एस से। स्मॉल एस लिखने के लिए दूसरी लाइन से शुरू करेंगे और पहले एक छोटा सा आधा दायरा और फिर बिल्कुल इसी तरह एक उल्टा आधा दायरा तीसरी लाइन पर लाकर यहाँ रोक दिया। यह है स्मॉल एस।
सन लिखने के लिए एस के बाद कौन सा लेटर आएगा? अ की साउंड किस लेटर से निकलती है? लेटर यू से। स्मॉल यू लिखने के लिए दूसरी लाइन से शुरू करेंगे और फिर एक लकीर तीसरी लाइन तक, यहाँ से गुलाई, फिर ऊपर, इसी लाइन पर वापस नीचे, यहाँ लाके रोक दिया। यह है स्मॉल यू. यू के बाद क्या आएगा? न की साउंड किस लेटर से निकलती है? लेटर एन से। स्मॉल एन लिखने के लिए दूसरी लाइन से तीसरी लाइन तक लकीर, वापस इस लकीर पर ऊपर आना है दूसरी लाइन तक, और यहाँ से गोलाई और फिर सीधा नीचे तीसरी लाइन पर लाकर रोक दिया। यह है स्मॉल एन। अब इस लफ्ज को पढ़ते हैं। स अन बन जाएगा सन, यानी सूरज, और ये है सन की तस्वीर। एक मर्तबा फिर लिखने की कोशिश करते हैं। सन लिखने के लिए सबसे पहले कौन सा लेटर लिखेंगे? लेटर एस। स्मॉल एस लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान एक छोटा सा आधा दायरा और फिर एक और उल्टा आधा दायरा यहाँ लाके रोक दिया। स्मॉल एस। एस के बाद कौन सा लेटर आएगा? लेटर यू। स्मॉल यू लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन तक लकीर, फिर गोलाई, अब वापस ऊपर इसी लाइन पर सीधा नीचे यहाँ लाके रोक दिया। स्मॉल यू. यू के बाद क्या आएगा? लेटर एन। स्मॉल एन लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन तक लकीर, इसी लकीर पर वापस ऊपर जाना है। अब यहाँ से गोलाई, फिर सीधा नीचे यहाँ लाके रोक दिया। यह है स्मॉल एन। अब इस लफ्ज को पढ़ते हैं। स अन सन, यानी सूरज, और ये है सन की तस्वीर। चलिए अब ये बताइए इस तस्वीर में क्या बना है? ये है एक रैट। रैट यानी रैट यानी चूहा। क्या है ये? रैट। रैट यानी चूहा। चलिए अब साउंड्स की मदद से रैट के लफ्ज को पढ़ना सीखते हैं। ये क्या है? ये है लेटर आर। लेटर आर की क्या साउंड होती है? र के शुरू की आवाज र, र। क्या आवाज है ये? र, र। और ये क्या है? ये है लेटर ए। लेटर ए की शॉर्ट वावल साउंड है ए, ए। और ये क्या है? लेटर टी। लेटर टी जब किसी लफ्ज के आखिर में आता है तो साउंड होती है ट, ट। एट क्या बनता है? एट, एट। और एट बन जाएगा रैट। रैट यानी चूहा। और ये है रैट की तस्वीर। चलिए अब रैट के लफ्ज को लिखना सीखते हैं। रैट लिखने के लिए सबसे पहले कौन सा लेटर आएगा? र की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर आर से। स्मॉल आर लिखने के लिए दूसरी लाइन से शुरू करेंगे और एक लकीर तीसरी लाइन तक, वापस इस लकीर पर ऊपर आना है और फिर यहाँ से गोलाई, यहाँ लाके रोक दिया। ये है स्मॉल आर। आर के बाद क्या आएगा? आ की साउंड किस लेटर से निकलती है? लेटर ए से। स्मॉल ए लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान गोल दायरा सा, वापस ऊपर जाना है और फिर नीचे यहाँ लाके रोक दिया। ये है स्मॉल ए। ए के बाद क्या आएगा? ट की आवाज किस लेटर से निकलती है? लेटर टी से। स्मॉल टी लिखने के लिए सबसे ऊपर वाली लाइन से तीसरी लाइन तक लकीर, फिर गोलाई। अब दूसरी लाइन पर एक और लकीर बाएं से दाएं जानिब स्मॉल टी। ये है एट रैट यानी चूहा। एक मर्तबा फिर लिखते हैं। रैट लिखने के लिए सबसे पहले कौन सा लेटर आएगा? लेटर आर। स्मॉल आर लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन तक लकीर, वापस ऊपर आना है और फिर यहाँ से गोलाई, यहाँ लाके रोक दिया। स्मॉल आर। आर के बाद क्या आएगा? स्मॉल ए। स्मॉल ए लिखने के लिए दूसरी से तीसरी लाइन के दरमियान गोल दायरा सा, फिर ऊपर और वापस नीचे, यहाँ लाके रोक दिया। स्मॉल ए। ए के बाद है टी। स्मॉल टी लिखने के लिए सबसे ऊपर वाली लाइन से तीसरी लाइन तक, फिर गोलाई और दूसरी लाइन पर बाएं से दाएं जाने में एक लकीर, स्मॉल टी, और ये बन गया एट रैट यानी चूहा। और ये है रैट की तस्वीर। अब आप इस वीडियो को बार-बार रिप्ले करके इसके साथ-साथ पढ़ने और लिखने की मश्क जारी रखिए।